जब मैं फोर्टीन ईयर्स की थी, तब सबसे पहली बार मैंने चिकन फ्राई बनाया था। तब से आज तक चिकन की हर डिश बनाना मेरी स्पेशलिटी है। तो आज मैं बना रही हूँ तंदूरी चिकन और तंदूरी चिकन पिज़्ज़ा। तो आप भी मेरे साथ देख सकते हैं और बना सकते हैं। सबसे पहले मैंने चिकन लिया है। चिकन मैंने विनेगर में धोया है और इसके साथ मैंने चिकन फ्राई मसाला, नमक, मिर्च, नींबू, अंडा और ली है सोया सॉस। सोया सॉस एक ऐसा सीक्रेट है जिसको सिर्फ मेरे ख़याल से मैं ही यूज़ करती हूँ। सोया सॉस जो है आपके चिकन को एक सॉल्टीनेस देगा जो कि तंदूरी चिकन के लिए बहुत फ्लेवरफुल होगा। तो अब हमने चिकन में सारे मसाले डाल दिए हैं। मसाले में मैंने आपको बताया ना, चिकन फ्राई मसाला, नमक और मिर्च। आप चिकन फ्राई मसाले की जगह कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं है आप चिकन फ्राई मसाला लें, आप नहारी मसाला ले लें वो भी चले चलेगा, चिकन मसाला लें वो भी चलेगा, बट मसाला होना चाहिए, ठीक है। आपकी टेक्निक मैटर करती है, मसाला मैटर नहीं करता इसमें, मैं आपको बताऊँ तो। तो हमने इसको कोट कर लिया है। कुछ लोग इसमें दही भी डालते हैं, आप मुझसे पूछेंगे दही क्यों नहीं डाली, मैं नहीं डालती दही, दही अच्छी नहीं लगती। कोई कोई लैक्टोज इंटॉलरेंट होता है वो फिर टॉलरेट नहीं कर पाता इसको, ठीक है। तो हमने इसको अच्छे से कोट कर लिया है। आप चाहें तो चिकन के पीसेस पे हल्के हल्के कट भी लगा सकते हैं, मैंने यहाँ पे नहीं लगाए हैं। अब मैं डाल रही हूँ उसमें सोया सॉस। सोया सॉस डाल के मुझे मज़ा ही आ जाता है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है इसमें फ़ील आ गई, वो जो तंदूरी चिकन वाली फ़ील होती है ना, वो सोया सॉस डाल के आती है। तो और इसके बाद नींबू। मैं आपको बता रही हूँ, अगर आप इस टेक्निक से बनाएंगे ना और आपकी किसी ने तारीफ़ नहीं करी तो मैं शर्त हार जाऊंगी, फिर जो आप कहेंगे वो होगा, ठीक है। अब इसमें हमने नींबू डाल दिया है और एक अंडा लेके उसको फेंट दिया है। अब हम इसमें अंडा भी डालेंगे। अंडा क्यों डाला है? अंडा इसके स्पॉन्जीनेस के लिए डाला है। इसका जो ऊपर की स्किन होती है ना चिकन की, उसको बहुत बेटर बनाने के लिए बहुत अच्छी लगती है इससे चिकन की जो ऊपर वाली स्किन होती है। तो ठीक है, अब हम इसमें मिक्स मिक्स कर लेंगे। ये कहलाता है हमारा मैरिनेट। अब इस मैरिनेट को हम कवर करके रख देंगे फ्रिज में। चलें अब बनाते हैं पिज़्ज़ा डो। इसके लिए हमने एक कप मैदा लिया है। अब इस मैदे में हमने डाला है आधा चम्मच नमक, ठीक है। ये हम बना रहे हैं पिज़्ज़ा बेस के लिए डो। इसमें हमने डाला है थोड़ा सा ऑयल। ऑयल मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल यूज़ करा है, आप ऑलिव ऑयल यूज़ करेंगे तो बेटर रहेगा, वो ज़रा महंगा आता है और घर में अवेलेबल नहीं था तो इसलिए मैंने यही डाल दिया। अब इसके बाद मैंने डाला है इसमें बेकिंग सोडा, ठीक है। तो गर्ल्स टेक द नोट, अगर आपके भाई या आपके हस्बैंड्स, आपके जो होने वाले हस्बैंड्स हैं उनको अगर चिकन बहुत ज़्यादा पसंद है, जो कि मुस्लिम्स में बहुत ज़्यादा चिकन ही पसंद होता है, तो आप ये बना सकते हैं। अब हमने इसका आटा गूंद लिया है और इस आटे को भी कवर करके रख दिया है, इसको फ्रिज में नहीं रखना है। अब हमने ओवन कर दिया है अपना pre heat. Pre heat oven बहुत प्री हीट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इससे जो है आपका जो है मटेरियल कम टाइम में बनेगा। तो हमने प्री हीट पे लगा दिया है। इसके साथ साथ हमने अपना चिकन जो है ट्रांसफ़र करेंगे हम एक ट्रे पे, ठीक है। तो ट्रांसफ़र करना शुरू करते हैं। ये अवन जो है ओटीजी, इसकी ओपनिंग वीडियो आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे एक शॉर्ट पे, ठीक है।
अब आता है हमारा, हमने चिकन ओपन करा है। ये चिकन जो मैं ओपन करा है, ये मेरा कम से कम six to seven hour marinate हुआ है ये फ्रिज में। अब आप इसको देख सकते हैं, ये कितना बेटर लग रहा है। अब हमने इसको ट्रांसफ़र कर दिया है एक ट्रे पे। ओ टी जी अवन में दो ट्रे आती हैं, एक ट्रे ये वाली और एक आती है वायर वाली। तो हमने इस वाली ट्रे पे इसको लगा दिया है। मैंने आई ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगाया है, ये ध्यान रखना आप। मैंने इस पर ऑयल नहीं लगाया है, जो मैंने मैरिनेट था वही ट्रांसफ़र कर दिया और मेरा थोड़ा सा बच गया है वो चिकन, उसको हमने रख दिया है साइड में। अब हमने इसको रख दिया है इसके अंदर। ये हमारा होगा बीस मिनट के लिए, हमने टाइम लगा दिया, बीस मिनट बाद हम इसको ओ टी जी अवन में से निकाल लेंगे और वो प्रिपेयर होगा। अब हमने उठाया है साथ में पिज़्ज़ा डो। पिज़्ज़ा डो आप देख सकते हैं मेरा कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। अब हमने इसको उठाया है और इसको हमने रेडी करा है। रेडी आप करेंगे ऐसे जैसे मैं आपको टेक्निक्स बता रही हूँ। अपनी उंगली अंदर की तरफ़ रखनी है और इसमें खिंचाव पैदा करना है। जैसे कि आप भटूरे के डो में कभी कभी खिंचाव पैदा करते हैं तो ऐसे ही आपको पिज़्ज़ा बेस के डो में भी खिंचाव पैदा करना है, बिल्कुल ऐसे। अब ये हो गया है हमारा बिल्कुल प्रिपेयर बनने के लिए तैयार। चलो अब पिज़्ज़े की टॉपिंग्स लेके आते हैं, जो कि है वेज मायोनीज़, डाइस चीज़ और टमाटो सॉस और हमारी कुछ सब्ज़ी है। जो सब्ज़ी आपके घर में अवेलेबल हो वही, और ये है हमारा ओरेगैनो, ठीक है। ओरेगैनो लेके आई थी मैं, ये हंड्रेड रुपीज़ का मिला था इतना सा हमारा पाउच, बट बहुत अच्छा है, ठीक है। इससे मेरा बहुत काम हो रहा है जब से मैं लेके आई हूँ। तो इतने में मेरे अवन ने जो है रिंग दे दी थी, तो मैं देखने गई तो ये तैयार हो गया था। रिंग तब देता है अवन जब टाइमर पूरा हो जाता है। और मैंने अब इसको निकाला, वायर रैक नीचे रखी और इसके बाद मैंने अपने हाथ में पहना ग्लव जो कि हमें हीट से प्रोटेक्ट करेगा, और हमने अपने अवन को ओपन करा और ये देखिए कितनी शानदार बन के तैयार हुई है हमारी डिश। आप इसको तंदूरी, अगर आप तंदूरी चिकन बना रहे हैं तो आप इसे इसी स्टेज पे खा सकते हैं। मैं तो बना रही हूँ तंदूरी पिज़्ज़ा, तो मैं इसको नहीं खाऊंगी। आप देख सकते हैं कितना शानदार लग रहा है ये, बहुत मज़ा आया मेरे भाइयों को तो बहुत पसंद आया, क्योंकि वो बेसिकली बाहर जाके वो चिकन ही ऑर्डर करते हैं, घर पे ऐसा चिकन उन्हें मिल नहीं पाता, बट अब की बार उन्हें घर पे भी ऐसा चिकन मिल गया जो कि मेरे अवन का ही कमाल था। जब हम इसको फ्राई करते हैं ना तेल में तो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं बनता, यहाँ पे बहुत अच्छा बना था, मैं आपको बता नहीं सकती कितना टेस्टी था। अब हमने उसी ट्रे को धो लिया है, अब उसमें हमने ऑयल लगा के उसको प्रिपेयर कर लिया है। ऑयल हमने इसलिए लगाया है ताकि हमारा पिज़्ज़ा जो है, पिज़्ज़ा बेस नीचे से इस पर स्टिक ना हो जाए। कभी पता चले हमने पूरा का पूरा पिज़्ज़ा बना लिया और नीचे लगा पड़ा है, ऐसा होता है ना कभी कभी बेइज्जती सी हो जाती है। तो मैं आपको पहले ही बता रही हूँ, नीचे जो है ऑयल लगा के रखना है और इसको ऐसे स्ट्रेच कर देना है इस पिज़्ज़ा डो को। आप कोई सी भी शेप दे सकते हैं, गोल दे सकते हैं, वैसे तो राउंड ही होता है पिज़्ज़ा, बट घर पर तो कैसा भी बना लो, टेस्ट मैटर करता है। तो मैंने इसको पूरे में फैला लिया था, जितना मेरा डो था सारा का सारा मैंने इस पर लगा दिया। ऐसे करके आपको स्ट्रेच करना है और हाथों पे भी ऑयल लगा के रखना है, क्योंकि ये ना चिपक रहा था हाथ पे। अब इसके बाद हमने इस पर टॉपिंग लगाई, सबसे पहले मियो मेयोनीज़ लगाई है, उसके बाद हमारी आई है टोमेटो सॉस की बारी, ठीक है। आप पिज़्ज़ा सॉस है अगर आपके पास तो वो लगा सकते हैं। उसके बाद हमने पिज़्ज़ा टॉपिंग्स लगाई हैं, जो भी हमारे पास वेजिटेबल्स थी सारी की सारी हमने लगा दी है। आप पिज़्ज़ा पे जो चाहे वो लगा सकते हैं, जो आपको टेस्ट आए, ठीक है।
कोई सी भी सब्ज़ी हो, कोई सी भी सॉस हो, आपकी मर्ज़ी, ठीक है? अब जो है हमने सारी की सारी टॉपिंग्स लगा दी, उसके बाद पिज़्ज़ा लेके आई अंदर से चिकन हमारा बना हुआ, हमने चिकन के पीसेस भी इस पर लगा दिए। अब बेसिक बात ये हुई कि एंड में इस टाइम पे लग रहा था मुझे ये बहुत टेस्टी, अगर ये पिज़्ज़ा ना बनाना होता तो मैं इस चिकन को ऐसे ही ख़त्म कर देती, क्योंकि ये इतना ज़्यादा टेस्टी हो रहा था, बीच में मैंने टेस्ट करके भी देखा है, ठीक है। तो अब हमने इस पर लगा दिया है, ये पूरा हमारा कंप्लीट हो गया है। रुके रुके रुके, एक चीज़ तो रह गई कंप्लीट होने में, वो क्या रह गई? चीज़। हमने इस पर चीज़ डाला बहुत सारा, जितना हमारा मन था। बाज़ार से जाके तो हम उससे कह नहीं सकते ना कितना सारा चीज़ डालना है, घर में हम अपनी मर्ज़ी से चीज़ डाल सकते हैं कितना भी। इसके बाद हमने इस पर ऑरिगेनो डाल दिया पूरा का पूरा। अब हो गया ये कंप्लीट, अवन में जाने के लिए रेडी। तो मुझे यहाँ पे ये इतना प्रीटी लग रहा था, इतना टेस्टी लग रहा था ना, मैं तो बस डांस करे बिना रुकती नहीं हूँ ऐसी चीज़ें देख के, बहुत टेस्टी था। तो मैंने कहा जल्दी से इसको अवन में डालो फिर खाते हैं। फ़िज़ा को भी बहुत आफत आ रही थी कि जल्दी से बनाओ इसको, खाएंगे, बहुत टेस्टी लग रहा है। फिर हमने इसको अवन में डाला, हमने इसका टाइमर सेट करा जो कि था फिफ्टीन मिनट्स, और इसके बाद हमने हीट कर दी इसकी मैक्सिमम, ठीक है, जिससे ये जल्दी बन जाए। अब इसके बाद हमने, जब हमसे वेट नहीं हो रहा था तो हमने स्नैपचैट पे कुछ इसके एआई से इमेजिन करवाए। ये एआई इसने बहुत इमेजिन अच्छा अच्छा करा है, पता नहीं मटर वटर बना दिए इसके। अब इसके बाद हमने इसको ओपन करा, जैसे ही हमारे अवन ने रिंग दी, और ये आप देख सकते हैं कितना शानदार पिज़्ज़ा बनाया है ज़ैनब shamsi ने। यस, मज़ा ही आ गया। देख सकते हैं आप कितना प्रीटी लग रहा है, so beautiful, so elegant, just looking like a wow, just looking like tastiest meal I have ever had. फिर हमने इसको थोड़ा सा नीचे से स्टिक हो गया था, ये मेरा स्टिक हो गया, इसलिए आप नीचे ऑयल ना ढंग से लगाना, मैं पहले ही बता रही हूँ। अब इसके बाद हमने इसको निकाला तो आप देख सकते हैं, और फिर हमने इसको खा डाला, उधेड़ डाला, सारा का सारा ख़त्म कर डाला, क्योंकि ये बहुत टेस्टी बना था। आप भी जल्दी से जाके इस वीडियो को लाइक करके और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घर पे बनाइए इसको। बाय।